Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फीमेल हेल्थ वर्कर एग्ज़ाम की एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में, और इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाया था Atal medical and research university ने, और ये भर्ती हिमाचल प्रदेश में एनएचएम के अंडर हो रही है और इसका रिज़ल्ट फ़िलहाल के लिए तो पेंडिंग है। जैसे सीएचओ की जो रिज़ल्ट की प्रोसेस है, ज्वाइनिंग की प्रोसेस है, वो कंप्लीट होगी तभी इसकी डीवी आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे एग्ज़ाम हो चुका है, ओवरऑल मेरिट लिस्ट आ चुकी है, तो उसके बेसिस पे मैं आपको ये कट ऑफ बता रहा हूँ। इसके बाद आपको इसकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन देखने को मिलेगी और उसके बाद फाइनल रिज़ल्ट आपको देखने को मिलेगा और तब ज्वाइनिंग होगी। तो यहाँ पे अगर हम पोस्टों की बात करें तो टोटल 65 यहाँ पे वैकेंसीज थी। अगर हम जनरल अनरिजर्व की बात करें तो जो कट ऑफ रह सकती है 69.75 और यहाँ पे टोटल पोस्टें थी 28। बाकी जैसे ही आपको सीएचओ का रिज़ल्ट क्लियर हो जाएगा, मुझे लगता है कि स्टाफ नर्स और फीमेल हेल्थ वर्कर की डीबी इकट्ठी होगी, एक साथ हो सकती है, तो इसका इम्पैक्ट क्या पड़ता है वो अलग बात है। अदरवाइज़ ऐसा हो सकता है कि कुछ कैंडिडेट ऐसे भी हो सकते हैं जिनका सीएचओ का एग्ज़ाम क्लियर है, स्टाफ नर्स का क्लियर है, तो वो तो सीएचओ में ज्वाइनिंग कर लेंगे, तो हो सकता है वो स्टाफ नर्स की डीबी में भी नहीं जाएंगे और फीमेल हेल्थ वर्कर की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी वो नहीं देंगे। अगर हम बात करें एससी कैटेगरी को तो यहाँ पे कट ऑफ रह सकती है 63.25, पोस्टें यहाँ पे 13 है। इसके बाद ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो 61.5 पोस्टें यहाँ पे 10 है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 64.5 पोस्टें 7 हैं total. Unreserved ward of freedom fighter की बात करें तो 48 पोस्ट यहाँ पे एक है। एसटी की बात करें तो 66.5 पोस्टें यहाँ पे दो हैं। एससी बीपीएल की बात करें तो 46.5 पोस्टें यहाँ पे दो हैं। ओबीसी बीपीएल की बात करें तो 45.25 पोस्टें यहाँ पे भी दो हैं। तो ये जो है वह कट ऑफ रह सकती है फीमेल हेल्थ वर्कर एग्ज़ाम की। बाकी कल आपको अपडेट ज़रूर मिलेगी सीएचओ का रिज़ल्ट की, और इसके बाद जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी लैब टेक्नीशियन की हो, फीमेल हेल्थ वर्कर एग्ज़ाम की हो या फिर स्टाफ नर्स की हो, तो उसके रिगार्डिंग कल आपको ज़रूर मैं अपडेट दूंगा। तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।